बगवान के जितने गुर्णगान करें बहुत थोड़े हैं किसी शिष्ष ने गोतम बुद्ध बगवान से पूछा था कि आपने तो बहुत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरुप ऐसे ही है जैसे प्रत्वी में से कोई एक कण को मैंने जान लिया हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है यह अनन्त है अखंडे, अच्छेदे, अभीदे अध्वैतम अच्चुतम अनाधिम अनन्त रूपम आध्यम पुरान पुरसम नवयोवनम्च वेदेशू दुरलभम एदुरलभम आत्म भागतो गुविंदमादि पुरुषम तमावं भजामी वेदेशू दुरलभम उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे शुदुरलभम वेदेशू दुरलभम एदुरलभम आत्म भागतो लेए आत्म भागतो यानि जो भगवान के परम प्रेमी भगते हैं अर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाद महराज जैसे ध्रुव महराज जैसे अदुरलभम उनके लिए अदुरलभ है उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों? प्रेम आत्म भागतो क्योंकि प्रेम ही भागते हैं प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमीशर को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से ज्यान से जानने की कौशिश करी तो ब्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ति कहा है भक्ति विलोच नीन प्रेमान्यन चुरिता भक्ति विलोच नीन भक्ति बरे नेत्र होने चाहिए भक्ति के चक्षु होने चाहिए प्रेम के चक्षु तब उनको उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर उजर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जांकी भगवान की किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की वो छोटी छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है पूलों में उसी की गंद है सुर्ये में उनीका प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्ष वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है वहवान के कलाएं विभूतिया है भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लिए कभी हम यह उठा के नहीं देखते है जल सरोतों में गंदा मैं हूँ आज वेग्यानी के इस नतिजे पर पहुँचे कि संसार के जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरता है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्तना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो तो तुरंति विश्व भगवान की याद करता है कि विश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन्न हो जाता है उप्राणी अब्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं बैकुंठ के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वरगवास हो गया, या वैकुंट सिदार गए, कहने से नहीं, कहने से काम नहीं चलता, ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे, या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे, सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठ्धियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम, हरी राम, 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 हरी, हरी, ये परम रहश्मई महा मंत्र भगवान को रिजाने का, इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है, उनको ये प्रभाव मालूम है, ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है, क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिए कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहां इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रुए अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरदा के भी सेमें बतलाया, कि सरदा जो इर्दे में होती है, सरदा का उदे होता है नाबी के उन्दर से, इर्दे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं फल लगते हैं सरदा ही नहीं है आपको बहुआन के प्रती या किसी के प्रती तो प्रेम कैसे उद्य होगा फिर सरदा कैसे उदय हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरदा उदय होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक मा अपने बाव बेटे को पुत्र को छोटे बच्चों को बार बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लेज़े बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलब जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रती हमारे एर्दे में प्रेम जागरी तो होता है प्रेम जागरी तो होता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं ज्यान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनवह हो गया है, रिलाजिशन हो गया है, भगवान का आत्मा का साक्षात्कार हो गया है, भगवत साक्षात्कार हो गया है, ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं, कि हमको भी कुछ ग्यान मिले, उस ग्यान से सर्दा पैदा होती है, जो अनवह उस महान आत्मा किया जिन्होंने तत्तों से उस इश्वर को पैचाना जाना वो ग्यान उपदेश करता है उनके वाक्यों में सरद्धा पैदा होती है गुरू के वाक्यों में फिर उन वाक्यों से प्रभू में सरद्धा पैदा होती है परमेश्वर में सरद्धा पैदा होती है तवी तो भगवान स्रीकृष्ण ने उबदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परिप्रशनेन सेवया उबदेख्षंती ती ज्ञानम ज्ञानिनस्त तत्वदर्शिना है अर्चुन तु मेरी किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्यान उबदेश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फलोई, मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई, अभी तो गुरु को भी गिर्धर गोपाल के भीतर ही देख रही ही मीरा, क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैं, सारे गुरु समाईते हैं, ब्रह्मा बिश्णु समाईते हैं, सारा बिश्व ब्रह्मान समाईते हैं, इसलिए तो अद्वत कहके बोला भगवान को, कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप, पंची, जल, तालाब, समुद्र, सब भगवान के अंदर हैं, तो गुरु जी भी भगवान के अंदर ही हैं, बारनी, मीरा कहती है कि, मेरो तो गिर्दर गोपा दूसरों न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही, संतन धिंग, बैठ, बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाचने लगी, भगवान के गुणगान करने लगी, तात मात भाई बंधू, आपनों न कोई, मेरे तो गिर्दर गोपाल, दूसरों न कोई, अस्वन जल सीच, सीच, अब तो छट पटाती है प्रभु से मिलने, बहुत बियोगी नहीं बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदे चट पटानी लगा, तो चट पटाता है भगवत मिलने को, तो प्रेम के आँसु मरते हैं, मिलने के लिए कभी रुदन करता है, कभी हसता है, कभी कि, महा बहाओ में चला जाता है मेरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरन में आये भगवान के पवित्र नामों का जाब कीजिए ये शरन मा आने का एक सीधा मारग है उन्हें कभी नहीं बिसा रहे बिसारी उटते बैठते सोते जागते नाते दोते खाते पीते चलते फिरते बच्चों को खिलाते, कमाई करते, कभी भी भगवान को नहीं बुलाईए भगवान आपके इर्दे में आपके प्रतेक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते हैं मालूम है उनको, क्या आप क्या विचार कर रहे हैं आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वो यह गुण तत्व है जो सागर के अंदर है यह सागर सॉल्टी है ऐसे यह बूंद भी सॉल्टी है तरल है सेम क्वाले ऐसे ही हम बगवान के यह अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म आमारा और आमारी पेवर कॉंशियसनेस का बगवान से मिलता है एकदम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हमारा हम पेवरिटी को खो चुके इसलिए भी बगवान को भी पहचानते नहीं और बगवान को दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सत्वगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णा आत्मा सत्वगुण में जीती है अपनी जीवन को निस सत्वगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर स्लोकों में यह तीनों गुणों का वर्णन किया है। आहर का चेप्टर रखा भगवान ने सत्रु अध्या के प्रारव में। आहर भगवान ने क्यों रखा? क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा, बड़े-बड़े, सभी आहर के ही रूप हैं। यह साड़ा हमारा शरीर यह आहर का ही स्वरूप है, जो जो आहर हमने किया, खाया पिया, वो ही तो डवलप हुआ है। चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहर मिला हो, या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो, या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने, अन खाया, वेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई, उसे से यह शरीर डवलप हुआ है। तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है, वो पहला गुरू है, समाज का, यह शरीर का, बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है। जैसे जैसे मा उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है, और बड़ा होता जाता है। और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है, कि यही भोजन अच्छा है, मेरी माँ खिलाती है, इसमें दोश क्या है, शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, गी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहूं की रोटिया है, बा वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबला वस्थाम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है वागि रजोगुन नीचे दबा रहता है तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है सतोगुन दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं बच्वन से ही कैकड़े का सूप पिलाओ गव के बच्चरी कटते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ